अल्लो गाईज वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल एमिज पॉस्बिल व्लॉग गाईज हम दसरत महल आ चुके हैं जोकि अच्छी अच्छी कलाकतियां बने हुई हैं यह गाईज हम में गेट से एंटर कर रहे हैं टुर्स्पिश्टा के लिए तूरिस्टा टूर्स्टा उनके लिए यह पर ठहरने का अच्छा इंतजाम किया गाईज यूрь āट्ण बनुकि और अच्छी वरस्था हैं काफ्य आप यह पेड है शाया के लिए बैसने के लिए और नल है जगा-जगा पर पानी पीने के लिए तो गैज आब हम अंदर एंटर कर रहे हैं स्री चक्रवर्ति महराज राजा दसरत जी के महल के बड़े अस्थान में जिसके महेंद स्रीद देव प्रशाथ चाहर जे है तो गैज हम आपको विजिट करा रहे हैं राजा दसरत मह महल के बारे में आए अहां यहां पर गवाण राम का पूरा बच्पन भीटा है भगवान राम मों जन्म के बाद भगवान राम का पूरा बच्पन यहीं पर बीटा है ये संकट इसी प्रांगण में संकट मोचन हनुमान जी का मंदिर स्थित है तहाँ पर निरंटा भजन होते रहते हैं तो ये देखें गैज काफी खुबशूरत महल है ये गैज आप देख सकते हैं बहुत भव्य महल है स्वानड कलर में ये गैज आप देखें राजए दसरत जी का महल है बहुत ही का शंदर और आकर्षक है तो ये देखें गैज और हम आपको पास से दिखाने को सिकते ने गैज ये देखें काफी संदर महल है ये देखें बहुत ये अच्छे ढंसे लगता है पूरा स्वाड का बना हुआ महल है ऐसा प्रतीच होता है गाईज पूरा महल फरणीम कलर में है यह देखिए गाईज और यहां पर बहुत ही ठन की अरवा मिलती है और एक अलग टाइब में सांती है हां के मन को सांती प्राप्त होते हैं और यह वहन्त जी बाबा जी लोग बै अधिर गवां श्री राम जी की मूर्थिया स्था पर गाईज आप अधिर दर्फन कराते हैं राम लक्समा नौर्थिता यह देखे गाईज अगे महल फरणी जी है यहां पर काफी सकून मिलता है दल को आके अधिर आप अधिर पहुत है इस तुम्दर कलाकृतिया तली हों है दिवारों पर जाइज यहां से विल्कुल हटने का मन नहीं करता है मेरा भी अहीं मन करता है कि यह विस्राम करें और गाईज यहां पर एक बात कॉमन है हर दिवार पर स्री राम चरित मौनास जी के दोहें लिखे हुए हैं यह देखिए गाईस यह देखिए जो सुखधाम राम असनामा अखिल लोक दायक विसरामा तुम्मम सखा भरत संभराता सदा रहो पुर आवत जाता जैसी चो गाईएं यहां राम चरित मौनास की लिखी हुए है और गाईज एक बार फिर से हम आपको दसर अब कराते हैं गाईज इसमें आपको काफी मजाने वाला है यह गाईज हम चारों तरफ कभी आपको देखा रहे हैं काफी मजाएगा गाईज आप आप